सभी को नमस्कार, मैं Nilesh Singh एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं एनडीए, एयरफोर्स और नेवी सहित डिफेंस की सभी परीक्षाओं के लिए। मुझे आपका मैथ्स लेना है। मैथ्स की ये बेसिक क्लास चल रही है और बेसिक में हमने शुरू किया है टॉपिक त्रिकोणमिति। ट्रिगोनोमेट्री में कम से कम 15 से लेकर के 20 से 22 सवाल एनडीए में आते हैं 120 सवाल में। तो अभी मैंने त्रिकोणमिति का बिल्कुल बेसिक किया है। आइए देखते हैं आज कुछ बेसिक सवाल, बेसिक फार्मूले उसी के आगे से। आज का पहला सवाल आपके सामने है। सवाल से पहले बिल्कुल ये ध्यान रहे एक चीज़ का कि त्रिकोणमिति जो है वो राइट ट्रायंगल में काम करती है। इसमें किसी एक को हम लोग थीटा मानते हैं। थीटा के सामने परपेंडिकुलर रहेगा, जो 90 रहेगा 90 के सामने हमेशा कर्ण लिया जाएगा और जो बचेगा उसको हम लोग बेस करेंगे। देखिए त्रिकोणमिति पढ़ने के लिए अपना बेसिक यहीं से उठेगा, ठीक है, बेसिक यहां से चलाओ। अब इसके बाद, इस बेसिक के बाद इसमें जब भी हमें लिखना होता है साइन थीटा, गलती ना होने पाए, वो हमेशा होता है लंबाई कर्ण, तो ये हो जाएगा P upon H. Number two, हम जब बात करते हैं कॉस थीटा की, तो कॉस थीटा में ये होता है बेस अपॉन एच। ये बहुत छोटी छोटी बात है, बेस बाई एच। नंबर तीन में हम जब बात करते हैं टेन थीटा की, तो टेन थीटा में हम बात करेंगे पी बाय बी का, पी बाय बी। इसी का उल्टा हो जाता है कॉसेक थीटा, तो थोड़ा सा देख लें, कॉसेक थीटा हो जाएगा साइन का उल्टा, तो ये हो जाएगा एच अपॉन पी। इसके बाद कॉस का उल्टा हो जाएगा सेक थीटा, तो सेक थीटा हो जाएगा एच अपॉन बी। फिर टेन का उल्टा हो जाएगा कॉट थीटा, और कॉट थीटा का उल्टा हो जाएगा बी बाई एच, ठीक है ना। ये बिल्कुल इसका एक बेसिक फार्मूला है जहां से त्रिकोणमिति शुरू होती है। आज सभी सवाल इस ट्रायंगल से होते हुए कुछ आगे बढ़ेंगे, इसलिए थोड़ा बेसिक से होते हुए बेसिक फार्मूले को देखकर हम सीधे आएंगे एक अच्छे से सवाल के ऊपर, ठीक है ना। इसको नोट कर लें, ठीक है भाई। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक बेसिक ये हो गया। इसके बाद कुछ चीज़ें और होती हैं कि जैसे त्रिकोणमिति में sine square theta cos square theta बराबर वन लिया जाएगा। दूसरा जो है वो one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा लिया जाएगा। तीसरा one plus cot square theta बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा लिया जाएगा। और चौथा जो होगा वो सबको पता है कि काम पड़ेगा, तो साइन थीटा कॉस थीटा बराबर ये हो जाएगा आपका टेन थीटा। एक बार जरा नोट कर लें इनको भी, बहुत छोटी छोटी बातें हैं। ठीक है भाई, इसको हटा रहे हैं। और इसके बाद जो है, इसके बाद पूरे ट्रिगो के अंदर जब भी हम ट्रायंगल की बात करेंगे तो ट्रायंगल में ये 90 होगा, 90 के सामने हमेशा हाइपोटेनस, इनमें और इनमें से कोई एक थीटा होगा। तो जैसे हमने इसको थीटा लिया तो थीटा जिसको लोगे उसके सामने की साइड लंब होगी, जो बचेगा वो बेस होगा। अगर हमने थीटा इसको लिया होता तो फिर ये वाला पी होता, ये वाला बेस होता। इतना होने के बाद पाइथागोरस, पाइथागोरस थ्योरम जो होती है, पाइथागोरस थ्योरम कहती है कि कर्ण का स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर और बी स्क्वायर। ये बहुत छोटी बातें हैं, ये सारी बात जो है सबको बहुत पहले से पता है, इसलिए इनको बिल्कुल ध्यान देना, ये सब बातें इनका यूज होगा। ठीक है भाई, तो ये बिल्कुल छोटी मोटी बात थी तो हमने इसको फिर हटा दिया एक बार। अब हम लेते हैं आज का इसका पहला सवाल, और जो पहला सवाल है उसको लिया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं पहला सवाल। पहला सवाल जो है, जैसे कभी कोई लिख देता है sine theta plus cos theta, sine theta plus cos theta, और sine theta plus cos theta होने के बाद किसी ने यहाँ पर मान लीजिए लिख दिया किसी ने एक्स, कोई यहाँ लिख दिया एक्स, और कोई आपसे पूछ रहा है कि then, किसी ने आपसे पूछा कि भाई तब sine theta minus cos theta ये कितना होना चाहिए, ये बात, ये हमारा आज का एक सवाल।
हम कोशिश करेंगे कि पहले सभी सवालों का एक बेसिक बताया जाए और बेसिक बताने के बाद फिर जहाँ जहाँ ट्रिक्स या शॉर्ट ट्रिक का यूज हो सकता है उन सवालों में हम पूरी कोशिश करेंगे कि उनका शॉर्ट ट्रिक भी आपके सामने हम लाने की कोशिश करें। लेकिन क्योंकि मामला मैथ का है, मैथ में समझ विकसित करने की बात होती है, इसलिए सबसे पहले सभी लोग कोशिश करें, क्लास कोई भी हो, जो भी गणित पढ़ें उसका बेसिक जरूर समझें। उसका बेसिक जानने के बाद, जैसे हम पहले इसका पूरा बेस करेंगे, पहले पूरा बताएंगे कि कैसे हो सकता है, क्या-क्या हो सकता है, फिर एक बार जब इसका बेस हो जाए तो बेसिक करने के बाद हम इसमें कौन सी ट्रिक का यूज हो सकता है, कैसे पेपर में करेंगे, इस पर भी चर्चाएं होंगी। लेकिन पहले सभी सवाल बेसिक से, फिर वही सवाल ट्रिक से, जहां जहां ट्रिक्स होंगी। तो जरा यहां पे लिख लें कि हम इसका बिल्कुल आपको समझा रहे हैं बेसिक फंडामेंटल। बेसिक फंडामेंटल में हमसे ये कहा गया कि साइन थीटा कॉस थीटा ये बराबर दिया गया था एक्स, तो इसको कुछ समय के लिए हमने ले लिया इक्वेशन वन। इसके बाद इसका जब ये सॉल्यूशन शुरू हुआ तो हमने किया इक्वेशन वन जो था उसको जरा जल्दी से स्क्वायरिंग कर दो, स्क्वायरिंग इक्वेशन वन। तो इसमें होगा क्या कि हमने जो है sine theta plus cos theta का स्क्वायर कर दिया, दोनों तरफ इसका स्क्वायर कर दिया। अब बात यह उठी कि भाई इसका हमने स्क्वायर क्यों किया, या किसने मुझे बताया कि इस सवाल में मुझे स्क्वायर करना है, ठीक है, गुणा करना होगा या स्क्वायर करना होगा या क्यूब करना होगा, तो आखिर कौन बता रहा था कि इसमें हमें स्क्वायर करना था? क्या मुझे ये बात याद है? ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मामला साइन और कॉस का है। साइन और कॉस में आप जानते हैं कि उसका बेसिक आइडेंटिटी, बेसिक फार्मूला जो होता है वो होता है sine square theta plus cos square theta बराबर वन। इसका मतलब हुआ है कि साइन और कॉस के सवाल तभी चलना शुरू करते हैं कि जब हमें उनके स्क्वायर टर्म मिलना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए इसको स्क्वायर बनाने के लिए सिर्फ एक रास्ता था कि हम इसके दोनों पक्षों का स्क्वायर करें, इसलिए इसको हमने स्क्वायर किया। इसके स्क्वायर की जब कहानी आई तो a plus B का होल स्क्वायर, तो ये आपका हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और फिर टू ए बी, तो ये आ जाएगा टू साइन थीटा, ये हो जाएगा कॉस थीटा और ये बराबर हो जाएगा एक्स का स्क्वायर। अच्छा, अभी हमने आपसे बताया था कि ये sine square theta cos square theta जो होता है इसकी जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है, ये वैल्यू वन होती है, तो ये वन हो जाएगा, ये वन उस पार जाएगा तो इतना मान बचेगा, तो ये जो इतना मान बचेगा, ये जो बचा यहाँ से ये वन उधर भाग जाएगा, ये जो बच रहा है ये हो जाएगा two sine theta cos theta बराबर, ये जब वन उधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये हो जाएगा two sine theta cos theta और ये हो जाएगा इसका वन।
एक बार जरा इतना नोट कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम बढ़ते हैं इसके आगे से। ठीक है भाई, हो गया। तो अब हम आएँगे, हमने ये लिया, इसका स्क्वायर किया, हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अच्छा, अब मामला आएगा कि भाई हमसे क्या बात पूछी गई थी, तो हमसे पूछा गया था कि ये sine theta minus cos theta ये कितना होना चाहिए। तो एक बार हम इस वाली बॉडी को भी इसका स्क्वायर करेंगे, तो हमने इसका स्क्वायर किया, ये हमसे पूछा गया था, तो इसका पूछा गया था, तो हमने अपने अगले पेज में हमने कहा कि भाई ठीक है, हमसे पूछा गया था sine, sine theta minus cos theta हमसे पूछा गया था। ये वाला भी बिना स्क्वायर के कुछ उसमें होगा नहीं, ये बिना स्क्वायर के चलेगा नहीं, इसलिए इसको भी हम लोग स्क्वायर करेंगे, ठीक है ना। ध्यान रहे हमसे ये पूछा गया था, ये हमने स्क्वायर अपनी मर्जी से खुद इसमें किया हुआ है, जिससे कि इसका फार्मूला बने और साइन कॉस के टर्म आगे चलना शुरू करें, ठीक है। तो ये हमने स्क्वायर खुद कर लिया, तो जब इसका स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा sine square theta plus cos square theta, क्योंकि ये माइनस है तो ये हो जाएगा minus two sine theta cos theta. इसके बाद ये जो इतना बचा, ये इतनी बात जो आ रही है, ये हमारे पास इतनी वैल्यू हो जाएगी वन, तो ये हो गया one minus two sine theta cos theta. अच्छा, अभी जो है वन माइनस, अभी आपको याद होगा कि हम लोगों ने पिछले पेज में इसकी वैल्यू को निकाला था, अगर आपको याद होगा तो ये वैल्यू आई थी एक्स स्क्वायर माइनस वन पिछले पन्ने में। पिछले पन्ने में हमने आपसे कहा था कि two sine theta cos theta का मान आपने ये निकाला था। इसके बाद यहाँ से जब ब्रैकेट ओपन होगा तो ये हो जाएगा माइनस एक्स और ये माइनस और ये माइनस प्लस हो जाएगा, तो ये वन और ये वन, तो ये आ जाएगा टू माइनस एक्स स्क्वायर। ये हमारी वैल्यू आ गई है sine theta minus cos theta का होल स्क्वायर। लेकिन हमसे तो सिर्फ यही पूछा गया था, ये तो हमने अपनी मर्जी से किया था, हमसे सिर्फ ये पूछा गया था। तो अब हम अपना वो स्क्वायर हटाएँगे और लिखेंगे sine theta minus cos theta और बराबर ये जो टू है इस टू को रूट लगा देंगे two minus x square, ये हमारे पास आ जाएगा और ये इसकी हो जाएगी यहाँ से जाकर के value sine theta minus cos theta under root two minus x square. ठीक है, इसका मतलब हो गया है कि आज के बाद से जब भी कोई आपसे कुछ सवाल देगा कि sine theta cos theta x दिया है, ये कितना होगा, तो इसकी वैल्यू अब बिल्कुल आगे से याद रखना कि हमें under root two minus x square सीधे हम इसको एज ए ट्रिक यूज करेंगे। ये पूरा लिख लो, फिर आगे चलते हैं। ठीक भाई, हो गया। तो ये था इसका बिल्कुल फुल बेसिक कि किस तरीके से हमारा सवाल जो है हम इस तरीके से सीखेंगे। ये इसका बेसिक रहा। अब एक काम करो, अब पेपर में आने के लिए पहले आपने ये देखा था जो इसके पहले आया था कि किस तरीके से जब कोई हमको देखता है कि साइन थीटा कॉस थीटा बराबर एक्स और कोई हमसे पूछता है sine theta minus cos theta, तो हमने आपको इसमें स्क्वायरिंग कराया। स्क्वायरिंग कराने के बाद हम जब आगे बढ़े तो हम जब इस पेज पर आए तो देखिए इसका होते होते इसकी वैल्यू आ गई root two minus x square. अब हम जब आगे चलेंगे तो अगले पेज में अब इसी का जो ट्रिक बना हमारे पास, यहाँ पे लिख लो, इसकी जो ट्रिक बनी, ट्रिक में अब आगे से अगर कभी कोई आपसे पूछे कि if sine theta plus cos theta और कोई कहे कि ये एक्स है और कोई आपसे पूछे कि then sine theta minus cos theta कितना होगा, तो इसकी ट्रिक अभी हमने बनाई है बेसिक में, एक्स जो भी वैल्यू दी जा रही है ये वाली, इसका जो है स्क्वायर करके माइनस वन। सीधे अब हम इस बात का यूज करेंगे कि सीधे लिख देंगे sine theta minus cos theta की वैल्यू को हम ये लिख देंगे अगर हमसे कोई ये वाली बात कभी कह रहा होगा। ठीक, तो इसको बिल्कुल याद रखना। अब आगे से पेपर के लिए जैसे ही कोई आपसे ये बात कहेगा कि साइन प्लस कॉस बराबर कुछ यहाँ दिया हुआ है, तो आपसे ये बात पूछी जाएगी, तो इसका उत्तर होगा कि जो भी मान यहाँ दिया था x, उसका स्क्वायर माइनस वन। अब इसमें एक डाउट भी आया कि क्या हमेशा ये हमसे प्लस पूछेंगे, माइनस होगा? ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब प्लस होगा तो यहाँ माइनस आएगा। कल को कोई यहाँ आपसे माइनस बोल देगा, कोई यहाँ पे माइनस कह दे तो फिर यहाँ पे प्लस पूछेंगे। तो प्लस होगा तो माइनस, माइनस होगा तो प्लस। आपको सभी का आंसर, सभी का उत्तर under root x square minus one ही लेकर चलना है साइन कॉस के सभी सवालों की तरफ। मतलब त्रिकोणमिति में कुल छह नाम हैं, साइन और कॉस, टैन और कॉट, सेक और कॉसेक। कुल छह नामों में अगर कोई सवाल इन दो नामों का आता है तो हम चाहे प्लस हो तो माइनस पूछेंगे, माइनस है तो प्लस बोलेंगे। आपको जो मान यहां दिया हो इसको अंडर रूट करके केवल एक्स स्क्वायर माइनस वन जैसा लगा करके अपना उत्तर निकाल देना है। ये बात सबको आ गई होगी। और अब हम करेंगे इस फार्मूले पर, इस लॉजिक पर कुछ आए हुए सवाल, ठीक है। इसको बिल्कुल आप लोग लिख लें, इसको बिना भूले। और अब हम यहीं पर एक छोटा सा सवाल समझा देंगे जिससे कि कुछ बातें क्लियर हो जाएं। ये देख लीजिए, <clears throat> एक सवाल आता है, उसमें लिखा रहता है कि if sine theta plus cos theta बराबर ये लिखा है अंडर रूट में टू, तो कहा जाता है कि then, अगर आपसे कभी कोई कहता है कि then sine theta minus cos theta कितना होगा, तो जल्दी से अब इसका बेसिक ना करके ये वाली बात अप्लाई करेंगे। ये हमारा जो है वो x, ये हमारा x दिया हुआ है, तो सीधे अंडर रूट लगाएंगे, टू लिखेंगे, टू लिखेंगे। ये यहाँ पर एक बात गलत हो गई थी हल्की सी, तो इसलिए हम यहाँ पर ये यहाँ पर ये यहाँ पे टू आया था, यहाँ पे आया हुआ था टू, यहाँ पर आया था टू माइनस एक्स स्क्वायर। ये देख लीजिए, हम जब गए थे अपने पेज में, तो जब अपने हम पेज में गए थे पहले पेज में, तो ये हमारे पास इतना आया था। फिर जब अगले पेज में गए थे तो हमारे पास ये आया था, इसकी जो वैल्यू आई थी वो आई थी टू माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। तो इसलिए हम जब आगे जा रहे हैं तो टू माइनस यहाँ लिखेंगे टू माइनस एक्स स्क्वायर, और एक्स हमारा ये है तो हम इसी का टू माइनस रूट टू का स्क्वायर कर देंगे, तो रूट टू का स्क्वायर, और ये देख लीजिए यहाँ से ये स्क्वायर इसे काट देगा, टू माइनस टू कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा जीरो। तो जो हमसे ये पूछा गया था ये वाली वैल्यू, इसका उत्तर आ गया जीरो। हमने इसमें यूज क्या किया है, टू माइनस एक्स स्क्वायर की बात हमने यूज किया है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि त्रिकोणमिति में कोई क्लास हो, एसएससी से लेकर के एसएससी प्री हो, मेंस हो, एनडीए हो, सीडीएस हो, एयरफोर्स, नेवी, कोई एग्जाम जहां जहां त्रिकोणमिति आता है, अगर कोई सवाल साइन कॉस का आता है, कोई वैल्यू यहां पर दी गई है, तो सीधे पेपर में जल्दी करने के लिए सीधे हम टू लिखेंगे, रूट लगाएंगे और जो भी वैल्यू यहां दी जाएगी उसको हम स्क्वायर करके क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो माइनस करने के बाद सीधे टू माइनस, यहां पर रूट टू था तो हमने रूट टू का स्क्वायर माइनस कर दिया, रूट और रूट कट गया तो सीधे टू माइनस टू कितना हो गया, इसकी वैल्यू आ गई है जीरो। आशा करता हूं ये सारी बात आप सभी को समझ में आ चुकी होगी। हमारी तरफ से इस पर कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट हो तो आप सारी वीडियो देखना, कोई भी डाउट हो तो इसको चैट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, कोई बात पूछना हो, कोई डाउट है जरूर बताएं चैट बॉक्स में कमेंट करके, ठीक है। इसको आप लिखिए। ठीक है भाई, हो गया, सबको आ गया होगा। एक काम करते हैं, एक सवाल और कर लेते हैं इसके आगे से, एक सवाल इसके आगे से और कर लेते हैं, एक सवाल इसमें और करते हैं, एक क्वेश्चन और लिख लो। अगर कभी मान लो लिखा है कि F sine theta plus, plus या माइनस कुछ भी होगा, ठीक है, प्लस या minus anything, sine theta cos theta, और यहां पर कोई लिख दे सेवन बाय थर्टीन, और कोई आपसे पूछे कि then sine theta minus cos theta कितना होगा, ये आपको दिया गया है कि भाई साइन थीटा कॉस थीटा बराबर सात बाई तेरह, और किसी ने आपसे पूछा कि साइन थीटा माइनस कॉस कितना होगा। मैंने भी कई बार कहा है कि प्लस होगा तो माइनस बोलेंगे, माइनस होगा तो प्लस बोलेंगे, वो आपस में इंटरचेंज होता रहता है। बेसिक पूरा बता चुके हैं कि अगर ये x है, ये बात पूछी गई है, तो सीधा ऐसे रूट लगाकर ऐसे टू लिखो, माइनस करो और जो भी ये वैल्यू दी गई है इसका स्क्वायर, तो सात का स्क्वायर उनचास और तेरह का स्क्वायर हो जाएगा एक सौ उनहत्तर। सीधे इसको आगे जा करके इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें घटाएंगे और जो भी वैल्यू यहाँ पर आएगी वो शायद करके देखना दो सौ नवासी बाई एक सौ उनहत्तर जैसी कुछ आनी चाहिए, है ना। करके देख लेना कि इसका मल्टीप्लाई माइनस इतना कुछ ऐसा आएगा। और ये जो टू एट्टी नाइन है ये सत्रह का वर्गमूल होता है, एक सौ उनहत्तर जो है वो तेरह का वर्गमूल होता है।
तो इस तरीके से इसका उत्तर आ गया सत्रह बाई तेरह। ये जो पूछा गया था इसकी वैल्यू आ गई सत्रह बाई तेरह। इसने ये साबित कर दिया है कि ऐसा कोई भी सवाल आएगा गणित में एसएससी प्री से लेकर के SSC pre mains, NDA, defence wing, air force, कहीं पर भी, तो आपका सवाल बहुत ही आसानी के साथ होता रहेगा बिना किसी दुविधा के, परेशानी के। इसके बावजूद भी अगर कोई आपको दिक्कत होती है, दुविधा होती है, तो हमें चैट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, उसको पूछें। ठीक है, इसको आप नोट करें। ठीक है भाई, हो गया। ये मामला है साइन कॉस का, लेकिन अब कई लोगों के मन में एक डाउट जरूर आया होगा कि क्या साइन कॉस के सवाल में हमेशा सिर्फ यहाँ साइन आएगा, सिर्फ यहाँ कॉस आएगा, यहाँ सिर्फ साइन ही आएगा, यहाँ सिर्फ कॉस ही आएगा। अगर मान लो साइन के आगे यहाँ पर कोई गिनती लिख दी गई, कुछ यहाँ पर आ गया, कुछ यहाँ पर आ गया, इसके पास कुछ यहाँ पर आ गया, तब ये फार्मूला क्या होगा? तो अब हम बात करेंगे कि जब साइन के साथ में कोई यहाँ पे साथ में आ जाएगा, साइन कॉस के साथ में कोई नंबर दिए रहेंगे, ये नंबर होंगे, तो क्या ये फार्मूला काम करेगा? अगर काम करेगा तो कैसे काम करेगा, उसका यूज कैसे करेंगे, इन तमाम चीज़ों के लिए हम देखते हैं अपनी अगली बात। बहुत ध्यान से, बहुत ही बारीकी से समझना, ठीक है ना। इसको हम हटाते हैं और इसके हटाने के बाद जो है, इसके हटाने के बाद इसके हटाने के बाद एक बार जरा फिर देख लें। अभी हमने यहां लिखा हुआ था if sine theta plus cos theta बराबर, साइन थीटा कॉस थीटा बराबर, और ये लिखा हुआ था यहाँ पर हमने लिख दिया था। चलो हमने कुछ समय के लिए यहाँ पर जाकर के इसको c लिख दिया, जिसको हमने x लिया था उसको हमने c मान लिया। अब c के बाद जो है हमसे पूछा गया है कि भाई ये बताओ कि sine theta minus cos theta कितना होगा। अच्छा, अभी तक क्या था कि अभी तक जैसे ये साइन है तो हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने इसका जो आंसर लिखा था वो याद करो, हम लोग इस सवाल में सब में टू लिख रहे थे, माइनस लगा रहे थे, और जो भी वैल्यू यहाँ पर होती है इसका हम लोग स्क्वायर कर देते थे माइनस, राइट। एक्स था तो हमने यहाँ पर एक्स स्क्वायर किया है, यहाँ पर सी आ गया तो हमने इसको सी स्क्वायर कर दिया, ठीक। अब पहले क्या था कि पहले यहाँ पर साइन के साथ में वन होता था तो हमने यहाँ पर समझाने के लिए वन लिखा, कॉस के साथ में ये देख लो यहाँ पर ये वन होता था। अच्छा, फार्मूले जब बनते हैं, जब ये उल्टा पुल्टा होते हैं तो ये वन उल्टा होकर के यहाँ आएगा, ये वाला वन उल्टा होकर के यहाँ जरूर आएगा। जब हम इसका स्क्वायर करेंगे, यहाँ कोई नंबर दिया रहेगा तो इसको रिवर्स जब करेंगे, उल्टा करेंगे, तो जब फार्मूले लगाएंगे sine square plus cos square plus minus two A B, तो आप पाएंगे कि ये नंबर अपने आप बिना तुम्हें कुछ बताए अपने आप उल्टा हो रहे होंगे। इसलिए जब भी ये सवाल हम करेंगे तो ये नंबर आपस में उल्टा जरूर दिए रहेंगे या उल्टा करने की कोशिश जरूर करेंगे। तो ये हो गया टू माइनस इतना। अब हम इसी बात को आगे जा करके जो यहाँ पर ये, ये टू लिखा हुआ था, इस टू को हम लिख सकते हैं one plus one minus C square. इसके बाद जो है अगर हम चाहें तो टू को टू लिखें या टू को वन प्लस वन लिखें, या चाहें तो वन स्क्वायर वन स्क्वायर और ये लिख दें। इसका मतलब ये हो गया है कि आगे से जब भी कोई हमसे ये वाली बात पूछेगा तो अब हम अपने, अ, सवाल को कुछ इस तरीके से भी बता सकते हैं कि जो हम यहाँ पे टू बोलते थे वो एक्चुअल में ये जो नंबर होते हैं ये, ये वही नंबर यहाँ पे टू बनाते हैं और यही नंबर यहाँ पर one square one square minus C बनकर आते हैं। तो मामला साफ हो गया था कि अब आगे से सो यहाँ पे लिख दो अगर कभी कोई आपसे बोलता है, जैसे कल को मान लो कि इस नंबर को, इस नंबर को कोई ए कह दे और कभी लिखा हो ए साइन थीटा प्लस इसको कोई बी कह दे, यहाँ लिखा हो बी कॉस थीटा बराबर ये सी लिखा हो, तो ये बी नंबर यहाँ आएगा, ये हो जाएगा बी साइन थीटा, ये जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा, ये ए हो जाएगा ए कॉस थीटा बराबर। तो आपने यहाँ पर ये वन स्क्वायर किया था, वन स्क्वायर किया था, सी स्क्वायर किया था, आज उसी वन में यहाँ पर ए है, बी है, सी है, तो इसी अंदाज में ये अंडर रूट हो करके जो ये साइन का नंबर है वो ए स्क्वायर हो जाएगा, जो कॉस के साथ में ये बी है वो बी स्क्वायर हो जाएगा और ये जो सी है वो माइनस में सी स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब हुआ कि आगे से हम इस वाली बात का यूज करेंगे कि under root A square B square minus C square, A square B square minus C square, A square B square minus C square. जब जब ए और बी वन वन रहेगा तो यही वन वन यहाँ पे टू बन जाएगा, तो वन होने पर इसका यूज होगा, कोई नंबर बदल जाएगा तो वही वन टू ए बी और सी बन जाएगा और यूज यहाँ पर इसका हो जाएगा।
हमारी तरफ से सारे डेटा क्लियर हो चुके हैं और अब ये मामला है कि साइन और कॉस का जो भी सवाल आएगा वो अपने आप को under root A square B square minus C square जैसा कुछ जरूर बोलना चाहता है। हाँ, जब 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 ए और बी का मान वन होगा तो आप सीधे इसको वन प्लस वन बराबर टू बोल सकते हैं, टू माइनस सी स्क्वायर। ये नंबर यहां मान लीजिए तीन हुआ, पांच हुआ, चार हुआ, तो हम बोलेंगे तीन स्क्वायर पांच स्क्वायर माइनस चार स्क्वायर। ठीक है, तो कोई भी सवाल हो वो इस तरीके से आना शुरू हो जाएगा। इसको जल्दी से नोट करें। कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, चैट बॉक्स कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें मैसेज करें, अपने कमेंट करें और अपनी बातें बिल्कुल खुलकर पूछें। ये बात भाई सबको आ गई समझ में? जरा एक सवाल कर लें, इसके बाद एक सवाल हम लोग कर लें। एक क्वेश्चन लिखो, जैसे यहां लिख दिया गया कि एफ और ये लिखा गया साइन थीटा और ये लिखा गया कॉस थीटा बराबर ये लिखा गया सत्रह बाई तेरह, और आपसे कोई पूछे कि then, then कोई कहे कि sine theta minus cos theta कितना होगा। अगर कोई आपसे ये बात पूछ रहा है कि भाई ये वाली बात कितनी होगी, ये बात कितनी होगी, तो इसका जो सॉल्यूशन होगा, आपसे ये बात पूछी गई है तो चुपचाप sine theta minus cos theta लिखेंगे और जो भी ये मान दिया गया है x की वैल्यू उसके लिए अंडर रूट लगाएंगे। अभी कई बार हो चुका है, यहाँ टू लिखेंगे, <coughs> माइनस करेंगे और जो भी ये मान है इसका स्क्वायर, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी और तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर कर देंगे और इतना करने के बाद फिर इसको इससे मल्टीप्लाई, इसमें घटा देंगे। जब घटा देंगे तो जो भी इसका आंसर आने वाला होगा वो आप यहाँ पर एक सौ उनहत्तर और इसको मल्टीप्लाई करके जो भी यहाँ पर आए उसको लिख लेना, ये जो भी आएगा ये इसका आंसर होगा। ठीक है ना। इसको बहुत ही आराम से सभी लोग सीखें। कोई भी कंफ्यूजन हो, वैसे हमारी तरफ से कोई भी कंफ्यूजन इसमें नहीं है, इसके बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन आता है तो चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में वो हमें जरूर बताएं। ठीक है ना, नोट करें।
जब इसको आप यहाँ करेंगे तो ये नियर अबाउट 49 जैसा कुछ आएगा। जब इसको आप करोगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा सेवन बाय थर्टीन जैसा कुछ आएगा। इसको एक बार चेक कर लेना कि ये मल्टीप्लाई करने के बाद जब घटाते हैं तो इसका आंसर 49 जैसा कुछ आएगा। जो भी आएगा एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर यहाँ पर आता है, 49 है या 225 है या 100 है, ऐसा कुछ आएगा। तो मुझे एक अंदाज़ा है कि हाँ भाई जब इसको करते हैं तो ये उनचास जैसा कुछ यहाँ पर हमें कुछ दिख रहा था कि ये आएगा। अगर कुछ उल्टा पुल्टा भी होता है तो जो भी आएगा उसको आप यहाँ चेक कर लेना, जो भी आएगा बहुत आसानी से इसका आंसर कुछ सात बाई तेरह जैसा आना चाहिए। ठीक है, आशा करता हूं कि ये सारी बात आपको आ गई होगी। और एक सवाल और देखते हैं। अच्छा, ये बात जो है ये सारी बातें लागू होंगी साइन कॉस को लेकर, ठीक है ना। एक सवाल और देखते हैं इसके बाद, एक सवाल और देखते हैं इसमें। ये तो बात हुई, ये बात हो गई है साइन और कॉस को लेकर के। हमारे पास त्रिकोणमिति में कुल छह नाम हैं साइन और कॉस, जिसकी बातें यहां पर हुई हैं। अगला फॉर्मूला होता है सेक और टेन का, अगला होता है कॉसेक और कॉट का। तो कुछ बात करेंगे सेक और टेन को लेकर। देखिए, अगर मान लीजिए कि आपसे कोई कहे और यहां कोई लिख दे कि if sec theta plus tan theta, sec theta tan theta, और ये बराबर लिख दिया गया, मान लीजिए कि हमने यहां पर लिख दिया बराबर में हमने इसको लिख दिया x, और कोई आपसे पूछ ले कि भाई ये बताओ कि then, यहां लिख दो then, और then लिखने के बाद कोई आपसे कहे उसी तरीके से कि sec theta minus tan theta कितना होगा, एक सवाल। कोई आपसे कहे कि भाई ये बताओ कि सेक थीटा कितना होगा, ये दो सवाल। जैसे हम लोग लिखते थे साइन और कॉस, हमने लिख दिया सेक और टेन, बस। ठीक है, कुल छह नाम होते हैं, छह नाम के तीन फार्मूले बनते हैं, एक साइन कॉस में होता है उसकी बात हो चुकी है, एक सेक और टेन में होता है उसकी बात यहां से शुरू हुई है। तो जहां जहां साइन और कॉस था बस वहीं वहीं सेक और टेन आ गया है। तो सबसे पहले हम इसका चेक करेंगे हल्का सा बेसिक में, और बेसिक के लिए बिल्कुल जो है एक ऐसे लाइन बना लिया, और लाइन बनाने के बाद हम यहाँ लिखेंगे इसका बिल्कुल एक बेसिक फॉर्मेट लिख देंगे। बेसिक फॉर्मेट में देखिए सेक और टेन को लेकर एक फार्मूला होता है one plus tan square theta बराबर sec square theta. One plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा। तो जब उसको हम इक्वेट करेंगे तो वन प्लस टेन स्क्वायर बराबर सेक, तो जब टेन उधर जाएगा तो हमारा फार्मूला हो जाएगा sec square theta minus tan square theta बराबर हो जाएगा वन। अब ये हो गया A square minus B square. तो फिर बड़े आराम से हम लोग क्या करेंगे कि एक बार ए प्लस बी लगा देंगे और एक बार लगा देंगे ए माइनस बी लगा देंगे और ये आ जाएगा वन। अब हमारे पास या तो या तो प्लस दिया होगा या तो हमारे पास यहाँ पर प्लस दिया होगा या माइनस दिया होगा। प्लस दिया है एक्स, तो यहाँ पर क्या करो कि जो ये वैल्यू दी गई है, ये वैल्यू दी गई है एक्स, बीच में इंटू लगा हुआ है, ये चीज़ जब वहाँ जाएगी तो मल्टीप्लाई अपॉन बनता है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आगे चल करके, इसकी वैल्यू आ गई sec theta minus tan theta बराबर ये हो गया वन बाई एक्स। इसका मतलब ये हुआ कि सेक और टेन वाले सवालों में जो भी मान यहां दिया रहेगा, सेक और टेन के सवालों में जो भी मान यहां दिया रहेगा, सेक माइनस टेन निकालते समय, सेक माइनस टेन निकालते समय जो भी मान यहां पे दिया जाएगा, अब आगे पेपर में इस वाले मान का सीधे हम लोग उल्टा लिख देंगे वन बाई एक्स। इसका ध्यान देना, जो भी मान यहां पे दिया रहेगा एक्स, सीधे उसका उल्टा आएगा वन बाई एक्स। साइन और कॉस में आता था under root two minus x square, लेकिन सेक और टेन वाले में जो भी यहां दिया होगा उसका सीधे केवल हमें उल्टा लिखना चाहिए एग्जाम के अंदर जल्दी से ट्रिक के साथ। अब हम बार बार ये सारी बातें नहीं पढ़ेंगे, अगर यहाँ पे तीन दिया होगा तो सीधे हम वन बाय थ्री लिखेंगे। ये तो बात हो गई सेक माइनस टेन की। अब बारी आई सेक थीटा की। तो सेक थीटा के लिए हम इसको यही कर देंगे आ, कुछ समझने के लिए <clears throat> कि हमारे पास एक चीज दिया गया था सेक थीटा और टेन थीटा, तो ये देख लीजिए हमने क्या किया, ये लिख दिया सेक थीटा और टेन थीटा, और सेक थीटा टेन थीटा, एक काम करिए सेक थीटा और टेन थीटा हमारे पास जो है इसके बाद क्या था कि ये देख लो, ये दिया था सेक थीटा और टेन थीटा और ये लिखा हुआ था एक्स। अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि sec theta minus tan theta जो आया है वो आ गया है वन बाई एक्स।
इन दोनों इक्वेशंस को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड कर देंगे, इसको जोड़ देंगे तो ये होगा क्या, जब जोड़ेंगे तो ये और ये कट जाएगा, सेक और सेक ये हो जाएगा टू सेक थीटा बराबर, इसको जोड़ेंगे तो x plus one by x आएगा, और बाद में ये देख लीजिए टू सेक थीटा बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन नीचे हो जाएगा एक्स, और हमसे पूछा गया है सेक थीटा, तो ये देख लीजिए सेक थीटा बराबर ये टू नीचे आ जाएगा, तो x square plus one upon two times ये यहाँ से एक्स हो जाएगा। ये रहा इस सवाल का मतलब कि अगर हमारे पास आगे से कभी कोई कहता है कि सेक थीटा टेन थीटा बराबर एक्स दिया है, sec theta minus tan theta कितना होगा, तो सीधे वन बाई एक्स बोल देंगे। अगर कोई कहता है कि सेक थीटा टेन थीटा बराबर एक्स दिया है और कोई हमसे कहता है कि सेक थीटा कितना होगा, तो जो भी मान यहाँ पे दिया गया था ये वाला खुद ही देख लो, इस वाले मान का यहाँ स्क्वायर आएगा प्लस वन होगा और इसी वाले मान का दो गुना करके हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। ये बात सभी लोग याद रखना, यही इसकी यहाँ पे ये ट्रिक बन जाएगी कि अगर कोई यहाँ बोलता है कि यहाँ पे चार लिखा है तो sec minus tan one by चार आएगा। अगर ये चार लिखा है, कोई आपसे सेक पूछता है तो चार है तो चार का स्क्वायर प्लस वन और डबल करके यहाँ पे चार, दो इंटू फोर कर देंगे। इसको ध्यान रखना, ये इसका बेसिक भी हो गया, इसकी ट्रिक भी हो गई है। तो इस तरीके से हम लोग इन सवालों को करते रहेंगे। आइए देखते हैं एक बहुत ही अच्छा सवाल अब इसके ऊपर, ठीक है, इसको आप नोट कर लें अच्छे से। ठीक भाई, नोट हो गया। अब एक सवाल देखते हैं इसके ऊपर, इसका ध्यान देना कि ये होने पर इसका उल्टा होगा और सेक थीटा पूछने पर इसका स्क्वायर प्लस वन डबल करके डिवाइड करेंगे, इसको भूल मत जाना। एक जरा सवाल लिखो, एक क्वेश्चन लिखो यहाँ पर। यहाँ पे लिखा गया कि if sec theta plus tan theta बराबर थ्री, प्लस हो जाए माइनस हो, अगर प्लस होगा तो माइनस पूछेंगे। तो हमसे पूछा गया है कि then number one sec theta minus tan theta कितना होगा, और दूसरा पूछा गया है कि जो सेक थीटा होगा वो कितना होगा।
तो अगर कभी ये तीन दिया है, ये पूछा गया है, तो अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि सीधे इसका उल्टा लिख देंगे, और अगर सेक पूछा गया है तो जो भी वैल्यू दी गई है उसका स्क्वायर करके प्लस वन करेंगे, डबल करके उसी से डिवाइड कर देंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा दस, दस बाई इतना दो से काटेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी फाइव बाई थ्री, इसकी वैल्यू आ जाएगी फाइव बाई थ्री। इसके लिए sec theta minus tan theta के लिए सीधे हम इसका उल्टा करेंगे और सेक थीटा के लिए जो भी मान ये यहाँ पे दिया गया है इसका स्क्वायर करेंगे, प्लस वन करेंगे, डबल करके तीन करेंगे, काटा पीटी करके ये इसका आ जाएगा आंसर। इसको नोट कर लें अच्छे से। ठीक है भाई, हो गया। उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास की ये सारी बातें आपको बहुत ही आसानी से आ गई होंगी। अगली क्लास जो होगी, जो कल की क्लास होगी, उसमें हम बढ़ेंगे इसी सेक थीटा और टेन थीटा के आगे से कि अगर यहाँ पर कोई नंबर आ गया, सेक और टेन में कोई नंबर आ गया, तो हम इन सवालों को कैसे सॉल्व करेंगे, या अगर हमसे सेक थीटा नहीं पूछा गया, कुछ और पूछा गया, साइन पूछा गया, टेन पूछा गया, कॉट पूछा गया, कॉसेक पूछा गया, तो हम इस सवाल को कैसे करेंगे। तो आज के बाद जब दोबारा मुलाकात होगी कल की क्लास में, तो हम अपनी बात उठाएंगे कि यहाँ पर जो नंबर आएंगे, इन नंबर के आने के बाद हम किस तरीके से आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए खुश रहिए, बिंदास रहिए, मस्त रहिए, मस्ती में रहिए, गुनगुनाते रहिए। मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए सभी को bye, take care, love you all.